सो हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन लोग के बारे में जो लोग सिर्फ डिविडेंड के लिए ही किसी स्टॉक में अपनी पोजीशन बनाते हैं और वो ये सोचते हैं कि डिविडेंड लेके हम उस स्टॉक से एग्जिट हो जाएंगे और उस डिविडेंड का हम बेनिफिट ले लेंगे। तो दोस्तों, अगर आप भी ऐसे लोगों में से हैं जो लोग सिर्फ डिविडेंड के लिए ही स्टॉक में एंट्री बनाते हैं और डिविडेंड लेके एग्जिट करने का सोचते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि इस वीडियो में हम देखेंगे कि ऐसा करके आप कितनी बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम एग्जाम्पल इस स्टॉक का लेने वाले हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड, क्योंकि दोस्तों हाल ही में इस कंपनी ने अपना डिविडेंड अनाउंस किया है पिछले वीक में। तो चलिए बात कर लेते हैं इसी के एग्जाम्पल से। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे, शेयर का प्राइस चल रहा है टू नाइन्टी सिक्स रुपीज़, आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी जो डिविडेंड अनाउंस किया है वो कब किया है, उसकी एग्जिट क्या थी, ये सब देख लेते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे, ये हिंदुस्तान जिंक का शेयर है और यहाँ पे आप इसकी डिटेल्स चेक कर सकते हैं कि जो कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया था वो सोलह तीन यानी सोलह मार्च 2023 को किया था, जो कि इसकी एक्स डेट निकल के आ रही थी उनतीस तारीख की, यानी उनतीस मार्च को। और इसका डिविडेंड अमाउंट था छब्बीस रुपये का। दोस्तों एक बहुत ही बड़ा डिविडेंड था छब्बीस रुपये का। तो चलिए अब देख लेते हैं कि कैसे क्या हुआ था। आप ये तीनों डेट या दोनों डेट याद रखिएगा और डिविडेंड प्राइस भी याद रखिएगा। तो चलिए अब बात कर लेते हैं चार्ट पे चल के। तो दोस्तों आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे कि दो जैसा कि शेयर का प्राइस तो टू नाइन्टी सिक्स चल रहा है, पर दोस्तों हम अगर इसे एक वीक के चार्ट में देखते हैं तो देख पा रहे होंगे ये बहुत ही बड़ी गिरावट आई है। तो दोस्तों इतनी बड़ी गिरावट क्यों आई है, इसको हम चलिए आपको समझा देते हैं। तो अगर आपको नहीं पता है कि डिविडेंड कैसे मिलता है, तो सबसे पहले हम बता दें दोस्तों, कंपनी का जो भी डिविडेंड होता है, जैसे कि इस केस में छब्बीस रुपये पर शेयर का हमें डिविडेंड देखने को मिल रहा था। तो दोस्तों जो भी डिविडेंड अमाउंट होता है ये पर शेयर मिल रहा था, ये बता दें छब्बीस रुपये पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड। तो ये जो भी कंपनी डिविडेंड इशू करती है वो अपनी जेब से नहीं देती है। जैसे छब्बीस रुपये पर इक्विटी शेयर कंपनी अपनी जेब से नहीं देगी, उसे स्टॉक के प्राइस से ही डिडक्ट करके देती है। तो चलिए हम बता दें कि जैसा कि आपको हमने दिखाया कि उनतीस तारीख को कंपनी का एक्स डेट था, और जैसा कि आपको पता होगा कि किसी भी कंपनी का हमें डिविडेंड लेना है तो हमें एक्स डेट से पहले तक ही बाय करना होता है। तो इसके यहाँ इस केस में एक्स डेट जो देख, देखने को मिल रही थी वो हमें देखने को मिल रही थी उनतीस मार्च। तो इस डेट को याद रखिएगा। तो उनतीस मार्च को देखिए दे, देखते हैं क्या कुछ घटा था इस स्टॉक के साथ। तो एक दिन पहले तक स्टॉक का प्राइस देख सकते हैं, जैसा कि 28 मार्च आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे, 28 मार्च को स्टॉक का जो प्राइस क्लोज हुआ था तीन सौ उनतीस के प्राइस पे क्लोज हुआ था, आप यहाँ देख पा रहे होंगे। पर दोस्तों अगले ही दिन यानी जिस दिन उस स्टॉक का सॉरी डिविडेंड का प्राइस एडजस्ट होना था, तो देखिए दोस्तों अगले ही दिन स्टॉक का प्राइस क्या था जब खुला मार्केट, उनतीस तारीख को जब मार्केट खुला, आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे उनतीस मार्च, तो स्टॉक का प्राइस था टू नाइन्टी एट रुपीज़, यानी लगभग दो तीन सौ उनतीस रुपये से गिर के अगले दिन जब स्टॉक खुला वो दो सौ अट्ठानवे रुपये पे खुला, यानी लगभग आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे इकतीस रुपये के आसपास की गिरावट।
तो दोस्तों ये इसी वजह से ये गिरावट देखने को मिली अगले दिन, क्योंकि ये जो डिविडेंड का अमाउंट था उनतीस रुपये, सॉरी छब्बीस रुपये, वो स्टॉक के प्राइस में एडजस्ट हो गया। तो दोस्तों आप खुद ही सोच सकते हैं कि जिस, जिन लोगों ने एक दिन पहले या दो दिन पहले स्टॉक को बाय किया होगा करीबन 320 के भाव पे या फिर 325 के भाव में, या फिर जिन लोगों की किस्मत ख़राब रही होगी उन लोगों ने तो तीन सौ उनतीस तक के प्राइस में इसे एक दिन पहले बाय किया होगा। दोस्तों नो डाउट इन लोगों ने अगर एक्स डेट से पहले बाय किया है तो उन्हें डिविडेंड तो मिलेगा ही मिलेगा छब्बीस रुपये का, जो कि छब्बीस रुपये पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड मिलना था, ये तो मिलेगा ही मिलेगा। पर दोस्तों क्या फ़ायदा ऐसे डिविडेंड का कि अगले ही दिन स्टॉक का प्राइस इकतीस रुपये गिर गया, जैसा कि हमने आपको दिखा दिया यहाँ पे जो इकतीस रुपये की गिरावट देखने को मिली। तो दोस्तों आपको छब्बीस रुपये का डिविडेंड तो मिल जाएगा पर इक्विटी शेयर का, जितने भी स्टॉक बाय किए होंगे उसके मल्टीपल पे आपको डिविडेंड मिल जाएगा छः छब्बीस रुपये के हिसाब से। पर इकतीस रुपये की गिरावट भी तो हो गई, तो दोस्तों आपकी पोजीशन तो फंस गई, आपको पाँच रुपये पर शेयर का नुकसान भी हो गया। और सोचिए जिन लोगों ने 320 के भाव पे बाय किया होगा या 325 या 329, इनकी सबकी पोजीशन फंस गई होगी। अब ये सेल नहीं कर सकते हैं जब तक इनके स्टॉक के प्राइस तक नहीं आता, क्योंकि दोस्तों फिर तो उनके लॉस में एग्जिट करना पड़ेगा। तो अगर आप भी उन लोगों में से हैं दोस्तों जो लोग सिर्फ डिविडेंड के चक्कर में किसी भी स्टॉक में पोजीशन बना लेते हैं, सोचते हैं कि डिविडेंड मिल जाएगा, पर दोस्तों डिविडेंड तो मिलेगा पर उस स्टॉक का प्राइस भी उतना ही गिर जाएगा जैसा कि हमने आपको इस केस में दिखाया। और ये ऐसा इस स्टॉक के साथ नहीं, हर स्टॉक के साथ होता है मोस्टली। तो इस बात का दोस्तों आगे से कभी ध्यान रखिएगा, किसी भी स्टॉक में अगर आप सिर्फ डिविडेंड के लिए एंट्री बना रहे हैं तो इस बात का बहुत ही ध्यान रखना ज़रूरी है। तो अगर आपको डिविडेंड लेना ही है, अगर आप डिविडेंड के लिए लेना ही चाहते हैं तो थोड़ा आपको दिमाग का इस्तेमाल करना पड़ेगा दोस्तों। आप कर ये सकते हैं कि जैसे ही कंपनी अपना डिविडेंड अनाउंस करे, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे होंगे, अगर इसको एक महीने के चार्ट में हम देखते हैं तो आप कर ये सकते हैं, अगर डिविडेंड अमाउंट अच्छा है तो दोस्तों एक चीज़ की, अगर स्टॉक अच्छा है और डिविडेंड अमाउंट अच्छा है, यानी जो कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया वो डिविडेंड बड़ा है, तो उस कंडीशन में दोस्तों होता ही है कि जब भी कंपनी अच्छा डिविडेंड अनाउंस करती है तो उस स्टॉक की फिर रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, जिस वजह से स्टॉक की वॉल्यूम भी अच्छा हो जाता है, क्योंकि सब लोग डिविडेंड के चक्कर में उसमें पोजीशन बनाने लगते हैं। तो इस वजह से मैक्सिमम केस में देखा गया है कि डिविडेंड का प्राइस अच्छा खासा बूम हो जाता है शॉर्ट टर्म में ही। तो जैसा कि हम आपको बताए थे कि सोलह तारीख को कंपनी ने डिविडेंड अनाउंस किया था और सोलह तारीख के पहले तक स्टॉक का प्राइस आप यहाँ देख पा रहे होंगे दो सौ पंचानवे पे ट्रेड कर रहा था। पर जैसे ही छब्बीस रुपये का डिविडेंड अनाउंस किया कंपनी ने, तो देखिए दोस्तों स्टॉक का प्राइस सीधे बढ़ते बढ़ते आपको यहाँ तीन सौ उनतीस तक देखने को मिला। कहाँ डिविडेंड के अनाउंसमेंट से पहले तीन दो सौ पंचानवे का था शेयर, आप यहाँ चेक कर पा रहे होंगे, और फिर डिविडेंड के एक्स डेट के एक दिन पहले तक का प्राइस तीन सौ उनतीस तक गया। तो आप अगर डिविडेंड के लिए ही किसी स्टॉक में एंट्री बनाना चाहते हैं तो कोशिश ये करा करिए कि जब कंपनी का डिविडेंड अनाउंस होने वाला उससे पहले या जिस दिन अनाउंस हो डिविडेंड उसी दिन कोशिश करा करिए कि आप पोजीशन बना लें उस स्टॉक में। तो हो सकता है कि आपको ये जो प्राइस का जो मूवमेंट होता है आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। और आप कोशिश करिए अगर आपको अच्छा खासा बेनिफिट मिल रहा है तो आप कोशिश करा करिए कि एक्स डेट से पहले ही एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि दोस्तों आपको बेनिफिट ही तो लेना था, आपको बेनिफिट मिल गया। दो सौ पंचानवे से तीन सौ उनतीस तक का प्राइस चला गया, आपको डिविडेंड से ज़्यादा तो ऐसे ही मिल गया।
बल्कि आप चाहें तो डिविडेंड ले सकते हैं, और क्या फ़ायदा दोस्तों, अगले ही दिन स्टॉक का प्राइस भी गिर जाएगा, क्या फ़ायदा। इससे आप पहले ही आपको जो दस रुपये, बीस रुपये या पंद्रह रुपये जो भी बेनिफिट मिल रहा है पहले ही उसे लेके एग्जिट हो सकते हैं। पर दोस्तों कोई ज़रूरी नहीं आपको हर बार ऐसा ही देखने को मिले कि कंपनी डिविडेंड इशू करे और उसका प्राइस भी उसके साथ ही बढ़ना शुरू हो जाए। कोई ज़रूरी नहीं हर बार ऐसा हो, हो सकता है किसी बार कंपनी डिविडेंड अनाउंस करे और स्टॉक के प्राइस में ज़्यादा अपसाइड मूवमेंट देखने को ना मिले, तो इस बात का भी आप ज़रूर ध्यान में रखिएगा। तो दोस्तों ये वो बात थी जो आपको हमें बताना ज़रूरी लगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप सिर्फ किसी डिविडेंड के लिए एंट्री बना रहे हैं वो भी एक दिन पहले दो दिन पहले, तो आप बहुत ही प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। जैसा कि हमने इस केस में देखा कि तीन सौ उनतीस के प्राइस से स्टॉक सीधे अगले दिन जब खुला दो सौ अट्ठानवे रुपये के प्राइस में, तो डिविडेंड तो ज़रूर मिल गया आपका छब्बीस रुपये पर इक्विटी शेयर का, पर स्टॉक का प्राइस भी इकतीस रुपये गिर गया। पर क्या फ़ायदा दोस्तों ऐसे डिविडेंड का। और हो सकता है इसके बाद भी स्टॉक गिरता चला जाए, आप सिर्फ देखते रह जाएंगे, आप कुछ कर नहीं पाएंगे, क्योंकि जैसा कि इस केस में भी देखने को मिला स्टॉक का प्राइस फिर गिर गिर के यहाँ आप देख सकते हैं दो सौ तिरानवे तक गया था। तो ऐसे में आपका लॉस बढ़ता जाएगा और आप कुछ कर नहीं पाएंगे, आप सिर्फ देखते रह जाएंगे। तो इससे में आपका बहुत ही प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। आप सिर्फ डिविडेंड के चक्कर में उस स्टॉक में एंट्री बनाएंगे और फिर आपको एक बड़ा लॉस बुक करना पड़ सकता है। तो दोस्तों ये इस बात का ध्यान रखिएगा आज से जब भी आप किसी कंपनी का डिविडेंड अगर देख के सिर्फ एंट्री बनाने का सोचते हैं। तो दोस्तों ये वो बात थी जो हमें लगा आपको जानना ज़रूरी है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and be discipline.